हाय गाइस, welcome back. आज दोस्तों कच्चे आम की जो है एक रेसिपी लाई हूँ। ये एक ऐसी रेसिपी है यानी कि कभी आपका कच्चे आम खाने का मन करता है लेकिन बहुत खट्टे होते हैं इसलिए आप नहीं खा पाते हो, तो आप इस तरीके से बना के देखना, फैमिली और फ्रेंड्स के साथ में इसे खाना बहुत मज़ेदार लगेगी। एक टाइम पास वाली रेसिपी है ये। तो सबसे पहले आम को छील के गुठली निकाल लेनी है और इस तरीके के टुकड़े काट लेने हैं। देसी आम लिया था, आप कोई दूसरा दशहरी या कोई बड़े वाला हाइब्रिड वाला आम लोगे तो उसके और लंबे लंबे वेजेस निकलेंगे। तो बस इस तरीके से हमने वेजेस काट लेने हैं। एक पैन में डाला है आधा कप शक्कर और एक कप के लगभग पानी, और इसी में अब हम इन्हें, इन जो ये हमारे एकदम देसी आम के खट्टे खट्टे पीसेस हैं, इन्हें हम बॉईल करेंगे। अगर हमारे जो आम आपने लिया है वो अगर खट्टा नहीं है ज़्यादा तो शक्कर की मात्रा कम कर देना। हालांकि आम कोई भी हो कच्चा रहता है तो खट्टा ही होता है। वैसे इसे हल्के खट्टे आम से बनाओगे आप तो ये ज़्यादा अच्छी बनती है। जैसे जो चौसा आम होता है, चौसा बहुत मीठा होता है तो उससे ये रेसिपी अच्छी नहीं बनेगी क्योंकि वो बिल्कुल खट्टा नहीं होता है। सो अब यहाँ पे हमने तुरंत जो है इन आम के टुकड़ों को इसमें डाल दिया है। आम को ज़रूर दो बार धुलिएगा, छीलने से पहले भी और छीलने काटने के बाद भी। गुठली भी निकाल देनी है, छिलका भी निकाल देना है। हाई फ्लेम कर देंगे और लगभग इसे हम पाँच मिनट के लिए बॉईल कर लेंगे। इतना ज़्यादा मत उबालना कि जो आम है वो एकदम घुल जाए, क्योंकि अभी आम अंदर से ज़्यादा मैच्योर नहीं हुआ है, इसमें ज़्यादा रेशा नहीं आया है, इसलिए चाकू से पूरा अच्छे से कट गया है। अगर रेशे वाला आम लिया है, काटने में दिक्कत हो रही है, तो सिर्फ ऊपर ऊपर का जो पल्प रहता है वो तराश लेना, उससे लंबे लंबे टुकड़े काट लेना आप। यहाँ पर देखिए जो है आम का जो ज़्यादा सॉफ्ट टुकड़ा था वो टूट भी गया है। इसका मतलब है कि जो आम है ना परफेक्टली एकदम शक्कर से एकदम पक गए हैं अच्छे से, इसमें शक्कर अंदर तक चली गई है। और इस स्टेज पर अगर आम आप उठा के खाओगे ना बहुत मज़ेदार लगता है। इसमें डाल रही हूँ हल्का सा येलो फूड कलर, जिससे एक गोल्डन सा कलर आए। और आप लास्ट में देखोगे जो चीज़ बन के तैयार होगी ना, पूरी प्लेट की प्लेट मैं अकेले खा गई थी दोस्तों, जो मैंने इतने बनाए थे। तब आप जो है कच्चे आम, जैसे कई बार आंधी आती है, तूफान आता है इस समय, तो खूब सारे कच्चे आम गिरते हैं। अब लगता है उससे क्या बनाएंगे, आम ख़राब होने लगते हैं और जो घर के बड़े बुज़ुर्ग होते हैं वो खट्टा होने की वजह से खाते भी नहीं हैं। आप इस तरीके से बना के खाओ, फ्रेंड्स फैमिली और जो आस पड़ोस में आप लोग मिल के खाओगे ना, बहुत मज़ा आएगा। इसे ज़रूर एक बार ट्राई करना। तो यहाँ देखिए फूड कलर वेट करेंगे आधा मिनट के लिए कि जो कलर है वो अच्छे से इसमें चढ़ जाए, यानी हमारे आम के जो टुकड़े हैं वो गोल्डन हो जाएं। इसके बाद में हम गैस को ऑफ़ करेंगे। आगे मैं बताऊंगी कि ये जो पानी ये बचेगा इसका क्या करना है। तो अब यहाँ पर देखिए गैस को ऑफ़ कर लिया। अब ये जो टुकड़े हैं इन्हें हम एक एक करके प्लेट में निकालेंगे। इसे छानना नहीं, क्योंकि छान दोगे तो ये मैश हो जाएंगे, बिल्कुल पल्प इनका मैश हो जाएगा।
इस तरीके से हम एक एक टुकड़ा इस तरीके कलछी की सहायता से निकाल के अलग रख लेंगे और इन्हें थोड़ा सा बिल्कुल ठंडा होने देंगे। हल्का गरम गरम आप खाओगे तो भी अच्छा लगेगा। फ्रिज में भी आप रख सकते हो, दो चार दिन तक रख के आराम से खा सकते हो इसे। हालाँकि ये ताज़े ताज़े ही बहुत स्वादिष्ट लगते हैं। तो इस तरीके से वेजेस निकाल लिए हैं। मुझे ज़्यादा बड़े साइज़ की आम नहीं मिल पाई थी, अदरवाइज़ सोचा, मेरा मन तो ऐसा था कि खूब लंबे लंबे वेजेस यानी लंबे लंबे टुकड़े काटूं आम के, पर ऐसा हो नहीं पाया। अब इसमें हम डालेंगे काला नमक स्वाद के अनुसार या बहुत ही हल्का। आ, काले नमक के साथ ही साथ हम इसमें डालेंगे लाल मिर्ची का पाउडर। लाल मिर्ची ज़्यादा तीखी ना हो इस बात का आप ध्यान रखें, अगर ज़्यादा तीखी है तो बहुत थोड़ा ही डालें। हाथ से डाल रही हूँ मैं, हाथ से ज़्यादा अच्छे से डलेगा। तो अब देखिए आम का हल्का खट्टापन आएगा, शुगर में कोटेड है तो मीठापन आएगा, काले नमक का नमकीन और एक टेस्ट आएगा, फ्लेवर आएगा। लाल मिर्ची से थोड़ा आपको झटका भी लगेगा इसे खा के। एकदम चटकारेदार बनी थी ये जो, बस ऐसे ही मन में आया कि ऐसे करके खाते हैं तो कैसा लगेगा। थोड़ा सा भुना हुआ जीरा डाल दीजिए, चाट मसाला डालना चाहते हैं तो वो भी डाल दीजिए, हालाँकि ज़रूरत नहीं है, बस जीरा का पाउडर थोड़ा सा ज़रूर डाल देना। और बस इन वेजेस को अब उठा के आप खाइए, एकदम मुँह में बिल्कुल ऐसे घुलेंगे जैसे आप पानी हो, एकदम बहुत ही टेस्टी लगते हैं ये ये आम के जो गोल्डन गोल्डन से, ये देखिए कितने सॉफ्ट है, बिल्कुल जेली जैसे। सो अगर आपके मुंह में पानी आ गया हो इसे देख करके तो ज़रूर इस वीडियो को लाइक कीजिए और एक बार ट्राई करना तो बनता है। इसे आप एक या दो आम से भी ट्राई कर सकते हो। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।